नमस्कार, SBT News में आपका स्वागते और पेश रहे इस वक्त राजस्तान की बड़ी खबरें खबरों से पहले SBT News को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें इस बुलिटेन के प्रमुक खबरें इस प्रकार है इस बार एक उक्टूबर से नहीं होगा स्कूल समय में बदलाओ ACV महानिदेशक को सेवा नृति पर PHQ में विदाई कॉंग्रेस नहीं चाती कि किसान खुशाल हो भाजबा प्रवक्ता ने कॉंग्रेस नेताओं और पदाधिकारियों पर लगाया आरो जोदपुर में 35 साल पुराने पेड को लगाया दूसरी जगह केंद्रे कृशी कानूनों में संशोधन करेगी गहलोज सरकार दीजेपी का किसान कल्यान जनसंपरक अभियान शुरू आगामी परिक्षाओं को लेकर आयोग ने जारी किये जरूरी दिशा निर्देश NLU राजसान को छोड़ कर समस 18 राजे अपने छात्रों के हितेशी एक करोड मास्क बाटेगी गहलो सरकार और अब खबरें विस्तार से राजसान के सरकारी स्कूलों के समय में फिलाल बदलाव नहीं होगा शुक्षा विभाग ने कोरोना के कारण चल रही स्थितियों को देखते हुए स्कूलों के समय में फिलाल बदलाव नहीं करने का निर्देश जारी कर दी है विभाग की ओर से जारी किये गए निर्देशों के मुताबिक एक पारी के स्कूल सुबह साड़े साथ बजे से दोपहर एक बजे तक और दो पारियों के स्कूल सुबह साड़े साथ बजे से शाम साड़े पांच बजे तक के समय में जिस प्रकार अभी संचालित किये जा रहे वेसे ही संचालित किये जाएंगे ब्रश्टाचान इरोदक ब्यूरो के महानिदेशक आलोग त्रिपाटी को सेवन्वती के अफसर पर IPS एसोसेशन ने बुद्वार को पुलिस मुख्याले में विदाई दी महानिदेशक पुलिस बुपेंद्र सिंग ने उनके सुधिर के एवं स्वस्त जीवन के लिए शुपकामना ये दी महानिदेशक अपराद ML लाठर वे महानिदेशक JBL सोनी ने उन्हें स्मृती चिन भींट किया केंद्र के मोधी सरकार के एक क्रिशी सुधार विदेकों के बारे में किसानों को जागरुक करने को लेकर भाचपा प्रदेश अध्यक्ष डुक्ति सतीश पुनिया ने किसान कल्यान संपरक अभियान का फेस्बुक लाइव के माध्यम से आगास किया कॉंग्रेस पर निशाना साथते हुए डुक्ति पुनिया ने कहा कि 55 वर्षों तक लूट और जूट के आधार पर राज करने वाली कॉंग्रेस का देश की जनता ने निती, सिधानत एवं विचारों से नकार दिया है जो साड़े तीन राजों में सिमट कर रह गई है और ऐसी कॉंग्रेस पार्टी पर भारत की जनता नहीं हला बोल दिया उन्होंने कहा कि मुझे ताजूप होँआ कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के नेतरतों में किसानों के कल्यान के लिए जाने वाले विधायकों ने किसानों की तक्दीर एवं तसवीर बदलने की प्रतिबधता जाहिर की है अफसोस हुआ है कि कॉंग्रेस पार्टी की अध्यक्ष सोनिया गांदी ने कॉंग्रेस शासित राज्यों को यह कहा कि इन विधेकों का विरोत करे इसका मतलब सोनिया गांदी नहीं चाती कि किसानों का कल्यान हो उपच की अच्छे दाम मिले और उनका रकबा भड़े उनकी आयू दोगुनी हो राजसान में तबादलों का दोर शुरू होने के बाद बीजेपी ने कॉंग्रेस पर बड़ा हमला बोला है बीजेपी के प्रदेश मुख्य प्रवक्ता एवं विधायक रामलाल शर्मा ने सरकार पर बड़ा हमला बोलती हुए कॉंग्रेस के नेता और पदा अधिकारियों पर घंबीर आरोप लगाया है विदायक शर्मा ने कहा कि कॉंग्रेस के नेता सत्ता के मद में चूर होकर करमचारियों को तबादले का डर दिखा रही है और इतना ही नहीं तबादलों के नाम पर करमचारियों से वसूली की जा रही है उन्होंने कहा कि प्रतेक तबादले की कीमत फिक्स कर रखी है जैसा पद है वैसे ही कीमत अधिकारी करमचारियों से वसूल की जा रही है जोदपूर में बुदवार को पाल रोड सित मिल्कमैन कलोनी में 35 बरस पुराने पीपल के एक पेड़ को अनिस्तान पर लगाने के लिए जड़ सहित बाहर निकाल कर अनिस्तान पर लगाया गया एक मकान के विस्तार में बादक बन रहे इस विशाल पेड़ को पहले इसकी टहनिया काट कर हलका किया गया और इसके बाद बड़ी सावधानी से इसे निकाल लिया गया इस अनूटी पहल से इस पेड़ का बनार शेतर में फिर से लगा दिया गया केंद्रे किशी कानूनों को लेकर कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांदी की ओर से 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 कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांदी की पर चर्चा भी शुरू कर दी गई है। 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 S.S.C. परिक्षाओं में हिस्सा लेने वाले उमीदवारों को इसका पालन करना होगा। जिन उमीदवारों ने S.S.C. भरती परिक्षा के लिए आविदन किया है। वे ओफिशल वेबसाइट पर दिशानिरदेश डाउनलोड कर सकते हैं। S.S.C. ने उक्टूबर और नवंबर में सब इंस्पेक्टर, जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर, ट्रांसलेटर, सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर आधी परिक्षाओं आयूचित की जानी है। रालिसान के चितोडगर जिले में बुद्वार को विविन हास्वों में चार लोग घायल हो गए और उन्हें उपचार के लिए जिलाचिक साले में भरती कराया गया। बेंगू थाना अंतरकर जैरेंगर गाम निवासी लापचन धाकड की खेट पर शराप टांसफोर्मर को उतारने के दोरान शटडाउन के बाब जुद्वार में करंट प्रवाहित होने से रामलाल भील करंट की चपेट में आकर बुरी तरे जिलस गया। बंगू थाना शेतर के मोतीपुरा गाम निवासी पंकज कंजर की बाइक और नियंत्र थोकर फिसनले से वहगंबी रूप से घायल हो गया। निकोम थाना शेतर के नपावली के समीप मेगवालों का खेड़ा गाम निवासी शंबूलाल मेगवाल की बाइक आगे चल कर प्रक के अचानक ब्रेक लगाने से टकरा गई। विश्वविद्याले की परिक्षा शाखा को सूचित करना होगा। आरक्षन नहीं दे रहा है। कोरोना की रोक्ताम और जागरुकता को लेकर लगातार समीक्षा बैटक कर रहे मुख्यमंत्री अश्रोग गहलोत ने मंती परिशत की बैटक ली। मुद्वार जुबै मुख्यमंत्री अवास पर शुरू हुई बैटक में कैबिनेट और राज्यमंत्री शामिल हुए। बैटक में 2 अक्टूबर गांधी जैनती से प्रदेश में जन जागरुकता अभ्यान शुरू करने का निर्ने लिया। यूज की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें।